Good morning friends, welcome to the channel Banking Bandhu. आज हम आपके लिए एक ऐसी वीडियो लाए हैं जो आपकी बहुत काम की हो सकती है। हम आपके लिए लेकर आए हैं पंजाब नेशनल बैंक के ऑक्शन। ऑक्शन का मतलब होता है नीलामी। दोस्तों, ऐसा होता है कि जब बैंक अपना एनपीए डिक्लेयर कर देता है, कोई भी जिसने लोन लिया है कस्टमर ने, उसका लोन एनपीए हो गया, तो जो उसकी कोलैटरल सिक्योरिटी होती है, यानी जो उसने गिरवी रखा होता है, कोई भी सामान हो वो, चाहे घर हो, गोल्ड हो, तो बैंक उसको ऐसे किसी को भी नहीं बेच सकता। बैंक को उसके लिए एक प्रॉपर ऑक्शन करना होता है, वेबसाइट पर निकालना होता है। तो उसी तरह पंजाब नेशनल बैंक भी यही काम करता है। पंजाब नेशनल बैंक ने अपना ऑक्शन निकाला है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम आपके लिए ऐसी ही वीडियोस रोज अपने चैनल पर लेकर आते हैं जो आपके काफी काम की हो सकती हैं, आपको आर्थिक फायदा देंगी, फाइनेंशियल डिसीजन लेने में आपकी मदद करेंगी। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए दोस्तों, ये सामने जो स्क्रीन पे खुला हुआ है ये है पंजाब नेशनल बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट pnbindia.in। तो आपको इस वेबसाइट पे जाना है। जब भी आपको किसी भी ऑक्शन के बारे में देखना हो तो आपको इस वेबसाइट पे जाना है pnbindia.in। pnbindia.in पे जब आप जाएंगे आपको नीचे स्लाइड करके जाना है। जब आप नीचे स्लाइड करेंगे, ये देखिए यहां पे आपको ऑप्शन मिलेगा ऑक्शन का। ऑक्शन पे आपको क्लिक करना है। ऑक्शन का मतलब क्या होता है? नीलामी। जैसे कि आपको बताया हमने कि जिन कस्टमर्स का एनपीए हो जाता है लोन, बैंक उनकी प्रॉपर्टी सेल करता है अपना लोन रिकवर करने के लिए। तो वो जब सेल करता है वो ऑक्शन लगाता है उन प्रॉपर्टीज का। ये देखिए, ये ई ऑक्शन पोर्टल है, यहाँ पे पूरी लिस्ट दी हुई है जो जो प्रॉपर्टीज ऑक्शन पे हैं, सारी डिटेल भी है उसमें कि किसकी प्रॉपर्टी है, क्या प्रॉपर्टी है, क्या प्रोसीजर होगा, सब कुछ यहाँ पे आपको दिया हुआ है। ये देखिए, जैसे फर्स्ट में दिया हुआ है आपको Messrs Murari Lal and sons, proprietor हैं श्री मनोज राठौर, इनकी कोई प्रॉपर्टी है, इनका कोई लोन एनपीए हुआ है, अब प्रॉपर्टी ऑक्शन में लग गई है, यानी बैंक उस प्रॉपर्टी को बेच रहा है। तो आप इसकी पूरी डिटेल यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। दूसरी प्रॉपर्टी मुकेश कुमार गुप्ता, श्रीमती अर्चना गुप्ता के नाम से है, वैष्णो देवी सप्लायर्स की प्रॉपर्टी है। इस तरह से आपको काफी सारी प्रॉपर्टीज दिख जाएंगी। तो दोस्तों, बैंक का जो ऑक्शन होता है उसमें प्रॉपर्टी आपको लेना क्यों सही है? एक तो पहली बात, क्योंकि यहाँ पे बैंक बीच में है तो आपको ये नहीं है कि कोई धोखा होगा या कुछ गलत प्रॉपर्टी आपको दी जाएगी। जो भी होगा सब ऑन पेपर होगा, सब कुछ जेन्युइन होगा।
रूल्स के अकॉर्डिंग होगा। तो आप इनके लिए देख सकते हैं कि कैसे आप खरीद सकते हैं इस प्रॉपर्टी को, क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस आपको फॉलो करने होंगे, क्या प्रोसीजर होगा, यहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, काम की लगी होगी। अपने बाकी दोस्तों के साथ इसे जरूर शेयर कीजिएगा, शायद उनके भी ये काम की हो। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर कीजिएगा ताकि बाकी लोग भी इसका फायदा उठा सकें। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।